Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MBBS की काफ़ी सारी seat वैकेंट रह गई थी। all india quota में भी सीटें वैकेंट थी और स्टेट में भी ये सीटें वैकेंट थी। तो अभी सुप्रीम कोर्ट में इसके रिगार्डिंग हेर हुई थी, केस दायर हुआ था। तो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि इन सीटों को आ, फिल किया जाए। तो MCC ने स्टेट का और सेंटर का दोनों का शेड्यूल जारी किया है। स्पेशल stray round के लिए जितनी भी सीटें स्टेट्स में वैकेंट हैं उनको फिल करना है, MBBS, bds सभी की, और सेंट्रल में जितनी भी सीटें हैं उनको भी फिल करना है। तो इसके लिए MCC ने शेड्यूल जारी कर दिया है। seat मैट्रिक्स अभी आना बाकी है, तो seat मैट्रिक्स आ जाएगा कि कौन से स्टेट में कितनी सीटें वैकेंट हैं, तो वो आप स्टेट की वेबसाइट पर देख सकते हैं। सेंट्रल का MCC की वेबसाइट पर आपको seat मैट्रिक्स मिल जाएगा। एक बार इसका नोटिस देख लेते हैं हम स्पेशल stray vacancy round का, और इसके रूल्स और कंडीशन भी देख लेते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसमें आप इसके MCC की वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करेंगे आपको यहाँ पर नोटिस मिल जाएगा। नोटिस में ये क्लियरली लिखा हुआ है कि special stray vacancy round conduct करवाया जाएगा MBBS, BDS, BSc nursing, all India quota, state दोनों के लिए। तो इसमें जो special stray vacancy round conduct करवाया जाएगा, इसकी जो कंडीशन है वो कंडीशन ये है कि जिन कैंडिडेट ने registration किया है, जो ऑलरेडी कैंडिडेट रजिस्टर्ड कैंडिडेट है, वो फिफ्टी थाउजेंड रुपी पे करेंगे, यानी कि सिक्योरिटी मनी होगी वो fifty thousand rupees security money pay करनी होगी, अभी डिपॉजिट करनी होगी। पहले की जो सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट की हुई है वो तो एज it is रहेगी ही, लेकिन जो स्पेशल stray vacancy round में कैंडिडेट पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो फिफ्टी थाउजेंड सिक्योरिटी पे करेंगे। अगर उनको seat मिल जाती है, seat वो नहीं लेते हैं मिलने के बाद में, तो ये फिफ्टी थाउजेंड फॉरफिट हो जाएँगे और एक साल के लिए बैन कर दिए जाएँगे कि अगले साल वो नीट की एग्जाम नहीं दे सकते हैं। इसके बाद में जो कैंडिडेट all india quota या स्टेट की seat ऑलरेडी होल्ड कर रहे हैं, जिन्होंने admission ले लिया है, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। जिन्होंने राउंड थ्री के बाद में seat अलॉट करवा ली है, all india quota स्टेट के राउंड थ्री के बाद seat अलॉट करवा ली है, ज्वाइन नहीं किया है, वो भी कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। यानी कि राउंड थ्री या राउंड थ्री के बाद में, राउंड थ्री से स्टार्ट है, फर्स्ट और second राउंड का इसमें कोई मतलब नहीं है। अगर किसी कैंडिडेट को फर्स्ट और second राउंड में seat मिल गई, उसने ज्वाइन नहीं किया, तो वो इसके लिए एलिजिबल हो सकता है। तो ये कंडीशन है इसमें।
इसके बाद इसका एक बार मैं आपको शेड्यूल बता देता हूँ। शेड्यूल ये है कि थर्टी फ्रेश registration होंगे उसमें, तो पेमेंट के लिए फ्रेश registration भी होंगे, पेमेंट भी होगा। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से स्टार्ट है ये और फाइव नवंबर 2023 तक आप इसमें registration और पेमेंट कर सकते हैं। इसमें registration और पेमेंट कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में चॉइस फिलिंग है वो फर्स्ट से लेके फाइव नवंबर 23 तक है और लॉकिंग का टाइम आप जानते ही हैं फाइव नवंबर लास्ट डेट को होता है, ये चार बजे से लेके रात बारह बजे तक होगा। इसमें रिजल्ट प्रोसेसिंग छह और सात को होगा। इसमें रिजल्ट का जो पब्लिकेशन डेट है यानी रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा सेवन नवंबर 23 को। रिपोर्टिंग होगा एट से लेके फिफ्टीन नवंबर 23 तक। तो ये शेड्यूल है all india quota का, यानी कि MCC द्वारा जो counseling करवाई जाएगी special round के लिए जो सीटें वैकेंट हैं MBBS की, bds की, तो उसके लिए ये शेड्यूल MCC का है। अभी स्टेट के शेड्यूल की बात कर लेते हैं तो इसमें स्टेट का शेड्यूल भी दिया हुआ है। तो MCC का शेड्यूल थर्टी फर्स्ट से लेके सेवन नवंबर तक है और स्टेट का सेवन नवंबर से टेन नवंबर तक है, यानी कि लास्ट टेन नवंबर तक स्टेट कंप्लीट करवा सकते। लास्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग रहेगी फिफ्टीन नवंबर ट्वेंटी थ्री, चाहे वो all india quota की हो और चाहे स्टेट की हो। तो ये शेड्यूल है स्टेट का और all india quota का। अब मैं आपको बताऊं कि जो कैंडिडेट all india quota में admission लेना चाहते हैं तो कि MCC की वेबसाइट पर अपना फिफ्टी थाउजेंड का पेमेंट कर दें, registration कर दें, पेमेंट कर दें उसमें और चॉइस फिल कर दें समय के अनुसार। जो कैंडिडेट स्टेट में admission लेना चाहते हैं वो स्टेट अथॉरिटी की वेबसाइट यानी स्टेट की जो वेबसाइट है उसके टच में रहें, वहां पर उस स्टेट का शेड्यूल जारी किया जाएगा। जैसे कर्नाटका, महाराष्ट्र, बिहार, इनमें काफी सारी सीटें अभी वैकेंट हैं, तो वो जिस स्टेट में admission लेना चाहते हैं स्टूडेंट वो स्टेट में वहां उनकी वेबसाइट से टच रहें, कब उनका शेड्यूल जारी होता है और कब उनके शेड्यूल का रिजल्ट आता है, कितनी वैकेंसियां हैं, कहां आपको admission लेना है, वो आपको अपने स्टेट की वेबसाइट के थ्रू जानकारी लेनी होगी। अब इसमें काफी सारे स्टूडेंट का ये भी डाउट रहता है कि कट ऑफ कितनी जा सकती है, कट ऑफ कितनी ज्यादा डाउन चली जाएगी। तो मैं बोलता हूं कि इतनी ज्यादा all india quota की कट ऑफ डाउन जाने के चांसेस नहीं हैं।
610 वाले कैंडिडेट के सभी कैंडिडेट्स को seat नहीं मिली थी, तो हो सकता है इतनी सारी सीटें, ज़्यादा सारी सीटें वैकेंट भी नहीं है ऑल इंडिया में, तो हो सकता है 610 वाले कैंडिडेट्स को सभी को सीटें मिल जाएं। 609 तक मिल सकती है, 608 तक भी मिल सकती है सीटें। अगर किसी कैंडिडेट्स के 600 मार्क्स हैं, उन कैंडिडेट्स को 600 मार्क्स तक वाले कैंडिडेट्स को इसमें ट्राई अवश्य ही करना चाहिए। मैं सोचता हूं इससे नीचे वाले कैंडिडेट्स के लिए सीटें मिल पाना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि इतनी ज़्यादा कट ऑफ डाउन तो नहीं, मैं 600 इसलिए बोल रहा हूं कि फिर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पछतावा भी होता है कि हमें फॉर्म फिल कर देना चाहिए। कट ऑफ मैं सो, सोचता हूं कि 610 या 609 इससे डाउन आने की पॉसिबिलिटी तो नहीं लग रही है, क्योंकि कैंडिडेट्स काफ़ी हैं, सीटें कम हैं, इस बीच में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं, तो फिर भी 600 तक के कैंडिडेट को इसमें चांस लेना चाहिए। तो ये सारी कंडीशनें मैंने आपको बता दी हैं, आप इसमें ट्राई कर सकते हैं। 50,000 सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी है, ये सभी कैंडिडेट्स को करनी है। अगर seat मिल गई तो उसको ज्वाइन करना जरूरी है, नहीं तो आप एक साल के लिए बैन हो जाएंगे। और एक सबसे बड़ी बात जो मैं आपको बताने वाला हूं, ध्यान रखने वाली बात है, इस राउंड में आपको अगर आप MBBS लेना चाहते हैं तो MBBS बड़े ही ध्यान से फिल करना है। अगर आपने bds फिल कर दिया MBBS की जगह गलती से, तो आपका एक साल नुकसान हो जाएगा, 50,000 का नुकसान हो जाएगा। तो ये भी आपको इंश्योर करना है। तो बाकी और अपडेट मिलेगा तो मैं आपको बता दूंगा कितनी सीटें आती हैं इसमें, उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दे दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।